हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, एक बहुत ही शानदार टॉपिक हम गणित का आप सभी के लिए लेकर आए हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि जैसे एक प्रश्न में गाय भी है और मुर्गी भी है, और आपसे ये कह रहा है कि उनके सिरों की कुल संख्या 35 और उनके पैरों की संख्या, जैसा कि आपको पता है कि गाय के चार पैर होते हैं और मुर्गियों के कितने होते हैं भाई, मुर्गियों के दो पैर होते हैं। तो आपसे कह रहा है कि सिरों की संख्या 35 है, पैरों की संख्या 90 है। तो आपसे पूछा जाए कि बताओ प्रश्न में कितने गाय और कितनी मुर्गी है। बहुत SHORT TRICK से बताएंगे। और कुछ ऐसा भी सवाल कि मान लीजिए एक सवाल में दिया जा रहा है कि एक सवाल में कि टेम्पो भी है और फोर व्हीलर। टेम्पो में आपको पता है कि तीन चक्का वाहन होता है और ये चार चक्का वाहन होता है। इसमें बोल रहा है कि वाहनों की संख्या 45 और पहियों की संख्या मतलब चक्कों की संख्या 104 है। तो पूछेगा कि उसमें कितने टेम्पो और कितने फोर व्हीलर हो, जो भी हो। इस तरह का सवाल आज के क्लास में हम करने वाले, अंक से रिलेटेड बहुत सारे नए नए तरह के सवाल हम करने वाले हैं। आज की क्लास बहुत शानदार होगी। चलिए समय बर्बाद नहीं करते हुए पहला सवाल आपके स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं, कह रहा है कि एक जंगल है, उसमें कुछ तोते हैं, तोते यानी पैरोट की बात कर रहा है जिनके दो पैर होते हैं, और कुछ शेर है, शेरों के चार पैर होते हैं। कह रहे उनके सिरों की संख्या, हेड, सिरों की संख्या, देखिए अगर इस प्रश्न के सॉल्यूशन की बात करें, कह रहे उनके सिरों की संख्या, सिर कितना है भाई, सिर है 22 तथा पैरों की संख्या यानी पैर कितना है, पैर की संख्या है बावन। तो कह रहा है उनके सिरों की संख्या 22 और पैरों की संख्या बावन है, यानी लेग जो है वो 52 है और हेड जो है वो 22 है। तो आपसे पूछ रहा है तोतों की संख्या क्या होगी, पैरोट की संख्या क्या होगी। तो देखिए मैं आपको एक SHORT TRICK बताता हूं कि इसको आप एक ट्रिक से बना सकते हैं, लेकिन ये जो ट्रिक है ये दो पैर वालों के लिए नहीं, ये चार पैर। देखिए हर तरह का सवाल ये जो दिख रहा है ना, सब सवाल आज हम सॉल्व करवाएंगे आपको। तो यहां से आप डायरेक्ट तोता का नहीं निकाल सकते क्योंकि तोता का दो पैर होता है, आप शेर का निकाल सकते हैं यानी चार पैर वाला का। तो आप ऐसे लिख दीजिए कि चार पैर वालों की संख्या, ठीक है, चार पैर वाले, और ये साधारणतः जानवर ही होंगे, मनुष्य तो हो नहीं सकता है। तो चार पैर वालों की संख्या अगर निकालना हो तो फॉर्मूला होता है L by two minus H. L यानी लेग, और लेग में दो से भाग देके हेड घटा देंगे, ठीक है। तो लेग चा, चार पैर किसका है, शेर का ना, तो शेर का निकाल सकते हैं। लेकिन प्रश्न का है सर, प्रश्न में तो तोता पूछ रहा है, धैर्य रखिए तुरंत हो जाएगा। देखिए पैर भले दो हो, तीन हो, चार हो, लेकिन सिर तो एक ही होता है ना, गर्दन तो एक ही होती है, कट गया तो खत्म खेला। तो यहां से शेर निकलेगा तो लेग, पैरों की संख्या बावन, बावन में दो से भाग देंगे और सिरों की संख्या बाईस को घटाएंगे, तो यहां से छब्बीस दूनी बावन, हालांकि डायरेक्टली कटता नहीं है क्योंकि माइनस का साइन है, लेकिन हम काट दिए। छब्बीस में बाईस गया, चार शेर, चार क्या हो गया भाई, शेर हो गया। लेकिन सवाल था कि सर शेर नहीं चाहिए, प्रश्न में चाहिए कि बताइए पैरोट कितने हैं, तोता कितना है। तो देखिए सिरों की संख्या कितनी थी? 22। तो जितना सिर उतना ही जानवर होगा, चाहे वो तोता हो या शेर हो। तो कहेंगे सर 22 सिर था, यानी प्रश्न में 22 जानवर था, अब 22 गो में 4 गो शेर है, तो क्या तोता की संख्या 18 हो सकता है, जो डी नंबर में पॉसिबल है? बिल्कुल हो सकता है। पहला नंबर सवाल सॉल्व हो गया। आज जितने भी 10 से 15 सवाल हम आपके स्क्रीन पर रखने वाले हैं, सब अलग-अलग तरह के सवाल होंगे। मतलब आज का क्लास करने के बाद आपको एक नई ऊर्जा का संचार होगा। वीडियो लाइक और शेयर आप खुद ही कर देंगे, हमें पता है इतना, ठीक है। चलिए यहां तक बात क्लियर है सबका। अगले प्रश्न की बात करें, कह रहे चारागाह। चारागाह मतलब होता है घास का मैदान, जहां पे जा, जंगली जानवर या पालतू जानवर को चराया जाता है। कह रहे किसी चारागाह में कुछ गाय हैं और कुछ चारवाहे। चारवाहे मनुष्य को ही कहता है, जो गाय को चराने वाला होता है ना, ग्वाला, जैसे कृष्ण जी थे, ठीक है। तो कह रहे हैं कि किसी चारागाह में कुछ गाय और कुछ चारवाहे हैं, यानी ग्वाला है। यदि उनके सिरों की संख्या 20 और पैरों की संख्या 64, तो गाय और चारवाहा दोनों चाहिए। तो देखिए हम डायरेक्ट किसका निकाल सकते हैं, गाय का, क्योंकि गाय चार पैर वाला है। फॉर्मूला लगेगा L Y two minus H, यानी लेग, लेग कितना, सिरों की संख्या 20 और पैरों की संख्या 64, तो लेग है चौसठ बटे दो, और इसमें हेड को घटा दीजिए, हालांकि डायरेक्ट कटता नहीं है लेकिन काट देंगे हम, कोई दिक्कत नहीं है। तो 32 में से 20 गया तो 12 ठो गाय मिल गया जी। और देखिए भले पैर दो हो, तीन हो, चार हो, लेकिन सिर तो एक ही होगा। तो आपको 12 ठो गाय मिल गया और कुल कितना जानवर था, 20। तो आपको कौन सा बच गया, चारवाहा। चारवाहा मतलब इंसान को ही कहा जाता है जो गाय को चराता है। चारवाहा चाहिए तो टोटल 20 लोग थे गाय और चारवाहा मिलाकर, 20 गो में 12 गो गाय, तो क्या चारवाहा 8 होगा, यानी आप 12 गाय 8 चारवाहा, ठीक है। चारवाहा कहिए, कुछ भी कहिए, उससे कोई दिक्कत नहीं है। चारवाहे, चारवाहा, तो 12 और 8 को टिक लगाएंगे और कहीं नहीं ऑप्शन में है, तो ये आपके प्रश्न का करेक्ट आंसर है। उम्मीद है कि अच्छा लग रहा होगा वीडियो, लाइक शेयर, और जो नए विद्यार्थी हैं उनसे एक ही अनुरोध है कि चैनल सब्सक्राइब जरूर करिएगा ऐसे बेहतरीन क्लास के लिए। कह रहे किसी पार्किंग में, कोई पार्किंग है जहां पे बहुत सारी गाड़ियां लगी हुई है, two wheeler, three wheeler, four wheeler. Question को आइए पढ़ते हैं। कह रहे किसी पार्किंग में कुछ चार पहिया वाहन है, फोर व्हीलर, और तीन पहिया वाहन, थ्री व्हीलर, जिसको टोटो और टेम्पो कहते हैं, ठीक है। यदि उनकी कुल संख्या 135 और उनके पहियों की संख्या 420, हम थोड़ा इसको ऊपर करते हैं, स्पेस होना चाहिए ना। आइए अगर इस प्रश्न के बाद सवाल की बात करें, कह रहे कितने चार पहिया वाहन है। पहले ये देखिए कि पहले आप बताइए कि वाहन कितने हैं। कहेंगे सर वाहन है 135। देखिए ना कुल वाहनों की संख्या, यदि वाहनों की कुल संख्या 135 और उनके पहियों की संख्या, पहिया यानी चक्का, पहियों की संख्या पहियों की संख्या कितनी है? 420। अच्छा ये एक बात तो क्लियर है डियर, जो थ्री व्हीलर होगा उसमें एक वाहन में तीन चक्का होगा, फोर व्हीलर होगा उसमें एक वाहन में चार चक्का होगा, टू व्हीलर यानी बाइक की बात करें या साइकिल की बात करें तो एक पहिया में, सॉरी एक वाहन में दो ही चक्का होगा। तो ये समझ में आ गया two wheeler, three wheeler, four wheeler किसको कहते हैं। तो ये समझ में आ रहा है कि उस जो स्टैंड है उसमें कुल 135 वो गाड़ी लगा हुआ है और कुल चक्का गिना गया तो 420 है। अब तो ऐसा नहीं क्योंकि इसमें चार पहिया वाला वाहन भी है और तीन पहिया वाला। अब आप ये बताइए कि पूछ किसका रहा है? पूछ रहा है कि भाई कितने चार पहिया वाले वाहन होंगे। तो देखिए चार, इसी में इसी में दो चीज लिखिए, फोर व्हीलर की बात करें या फिर चार पहिया वाला का बात करें तो जिसके बारे में पूछे देखिए उसको एक्स मानिएगा। ये ये बहुत ही बेसिक मेथड है और आसान मेथड है, समय नहीं लगेगा। सिखाने में जो समय लग जाए, सीखने के बाद बनाने में कोई समय नहीं। और हमको पता है कि वाहन 135 गो है तो जिसके बारे में पूछे उसको एक्स मानेंगे। कितने चार पहिया वाहन, तो चार पहिया वाला एक्स, तो क्या तीन पहिया वाला, क्योंकि हमको पता है कि उसमें कितने गाड़ी लगे हुए हैं, 135 गाड़ी लगे हुए हैं, तो क्या 135 माइनस एक्स होगा। यहां तक देखिए पहले, यस नो में जवाब दीजिए, यहां तक पॉसिबल है, 100% पॉसिबल है। अब देखिए करना क्या है कि भाई देखिए जिसके बारे में पूछा था उसको एक्स, फोर व्हीलर पूछा चार एक्स मानिए। अब मान लीजिए कि 135 गो में 100 गो फोर व्हीलर है, तो हम नहीं करेंगे 135 माइनस 100 यानी 35 गो थ्री व्हीलर होगा, तो ये घटाने पर आया ना, इसलिए 135 माइनस एक्स किए। अब देखिए, अब देखिए करना क्या है, कहेंगे गुरुजी फोर व्हीलर जो है वो एक्स था और फोर व्हीलर चार पहिया वाला में चार चक्का होता है तो गुना चार करेंगे, प्लस थ्री व्हीलर 135 माइनस एक्स है और थ्री व्हीलर में तीन चक्का है तो गुना तीन, और दोनों को जोड़कर फोर व्हीलर देखिए एक्स था तो चार से गुना किए, क्योंकि पहियों की संख्या ज्ञात करनी है ना, एक फोर व्हीलर में चार चक्का होता है तो फोर व्हीलर को चार से गुना किए, थ्री व्हीलर की संख्या 135 माइनस एक्स था और एक थ्री व्हीलर में तीन चक्का होता है तो मल्टीप्लाई बाई थ्री किए, और टोटल कुल चक्कों की संख्या आप वहां देख लीजिए कितने चक्के हैं, 420 चक्के हैं। तो ये चार से तीन से इसलिए गुना किए क्या कि ताकि वाहन को चक्का में कन्वर्ट कर सके, टोटल पहियों को गिन सके। तो ये हो जाएगा फोर एक्स प्लस एक सौ पैंतीस तिया तेरह तिया उनचालीस, तेरह तिया उनचालीस पाँच तिया पंद्रह, चार सौ पाँच हो जाएगा जी। अब माइनस तीन गुने एक्स, थ्री एक्स बराबर चार सौ बीस। अब करना कुछ नहीं है, इसको चार में से तीन एक्स गया तो एक्स बराबर चार सौ बीस, और ये प्लस में चार सौ पाँच है ना, उधर जाएगा तो माइनस में चार सौ पाँच हो जाएगा, तो एक्स बराबर हो जाएगा पंद्रह वाहन।
पंद्रह वाहन जो है वो क्या होगा, चार चक्का वाला होगा या फिर चार पहिया वाला बोल सकते हैं हम लोग। और आपसे यही तो पूछा गया था कि फोर व्हीलर कितने हैं, तो फोर व्हीलर जो है वो पंद्रह होगा और ये आपके सी नंबर ऑप्शन में आपका उत्तर। मतलब ये बहुत ही सरल मेथड है, ऐसा मेथड कि एक बार सीख जाइएगा दोबारा कभी नहीं छूटेगा, गलती तक नहीं होगी डियर। आप एक बार देख लीजिए, एकदम क्लियर है आपका। बढ़े आगे, तो आप समझ में आ गया कि वाहन 135 था, फोर व्हीलर को एक्स माने तो थ्री व्हीलर 135, ऐसे ही करके हर सवाल को बनाएंगे। अभी तो अंक वाले सवाल भी आएंगे आगे चल के। मतलब इस क्लास को देखने के बाद आपके अंदर एक नई ऊर्जा का संचार आएगा, बस समय दीजिए थोड़ा सा, ठीक है। चलिए अगला सवाल, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं ना, क्योंकि x की वैल्यू 15 और आपसे फोर व्हीलर ही पूछ रहा था, तो फोर व्हीलर कितने चार पहिया वाले वाहन है, चार पहिया वाले x और x की वैल्यू 15, और ये देख रहे हैं सी नंबर ऑप्शन में उपलब्ध है। अगर थ्री व्हीलर पूछता तो 135 में x और x की वैल्यू 15 घटाते तो 135 वाला, सॉरी थ्री व्हीलर 120 हो जाता है। 120 गुने तीन और 15 गुने चार करिएगा तो आपको 420 आएगा, करके देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए एक और सवाल, एकदम बिल्कुल सेम टू सेम, बिल्कुल सेम टू सेम वैसा ही प्रश्न है डियर, एक बार देखिए और एकदम धाई धाई उत्तर करिए। क्या कह रहा है सवाल, कह रहा है किसी पार्किंग में जिसमें कुछ दो पहिया वाले वाहन तथा कुछ तीन पहिया वाले वाहन है, कुल वाहनों की संख्या। आइए अगर इसके सॉल्यूशन की बात करें तो आपको गिवन है वाहन कितना दिया हुआ है जी, वाहन दिया हुआ है यानी वाहनों की संख्या 200 और पहिया, पहियों की संख्या कितनी होगी, पहियों की संख्या है 440। और आपसे क्या पूछ रहा है कि तब कितने दो पहिया वाले वाहन तथा कितने तीन पहिया वाले, मतलब दोनों का पूछ रहा है। तो देखिए दो पहिया वाले को आप क्या मान लीजिए, दो पहिया वाले को एक्स मान लीजिए, तो तीन पहिया, क्योंकि इस बार टू व्हीलर और थ्री व्हीलर है, फोर व्हीलर नहीं है। तीन पहिया वाला तो 200 में एक्स घटा दीजिए। अरे सिंपल बात है, सौ दो सौ में अगर 70 गो टू व्हीलर है तो 130 गो थ्री व्हीलर होगा, 200 में अगर 100 गो टू व्हीलर है तो 100 गो थ्री व्हीलर, क्योंकि घटा के ही आया जाता है ना, तो 200 में एक्स टू व्हीलर है तो 200 माइनस एक्स थ्री व्हीलर होगा। अब देखिए सिंपल बात है, एकदम सिंपल सा मेथड है कि भाई दो पहिया वाले एक्स व्हीलर है तो दो से गुना करेंगे चक्कों की संख्या, तीन पहिया वाले, तीन पहिया वाले 200 माइनस एक्स है तो इसमें मल्टीप्लाई बाय तीन करेंगे और दोनों को जोड़कर कुल चक्कों की संख्या हो जाएगी 440। देखिए पिछला से ये वाला शॉर्ट बना रहे हैं, इसलिए पिछला थोड़ा आराम से बनाए ताकि सीखने का जरूरत है। अब आप सीख चुके हैं, नहीं मेच्योरिटी आपके अंदर आ चुकी है, परिपक्वता आ चुकी है, तो अब इसको कर लेंगे। तो एक्स गुने टू ये आ जाएगा टू एक्स प्लस दो तिया छः सौ Minus three into x three x बराबर फोर फोर ज़ीरो। अब ये टू एक्स में थ्री एक्स गया, माइनस एक्स हो जाएगा, और ये चार सौ चालीस में इधर जाएगा, छः छः सौ माइनस हो जाएगा, नहीं तो ये हो जाएगा minus x is equal to minus one six zero. घटा कर देख लीजिएगा, छः सौ में चार सौ चालीस, एक सौ, तो एक्स की वैल्यू एक सौ साठ, ठीक है। तो देखिए आपसे दो चीज पूछा गया था, आपसे पूछा गया था दो पहिया और तीन पहिया दोनों का, तो दो पहिया वाला वाहन एक्स माने थे और एक्स की वैल्यू 160 हो जाएगा, और तीन पहिया वाला 200 माइनस एक्स बोले थे, तो 200 में 160 घटा देंगे तो 40 हो जाएगा, यानी उत्तर 160 और 40 किसका है? आइए 160 और 40 सी नंबर ऑप्शन। बताइए कैसा लगा? बोले तो 12 से 15 सवाल आज के क्लास में आप हमारे साथ करिएगा, इसके बाद आप देखिएगा कि क्या एनर्जी आपके अंदर हम देते हैं और कितने बेहतरीन बेहतरीन प्रश्नों को आज हम आपके सामने सॉल्यूशन करते हैं। बस एकदम सारे प्रश्नों को अच्छे से करते जाइए, बढ़े आगे, कोई परेशानी नहीं। चलिए अगला प्रश्न, किसी बगीचे में कुछ घोड़े और कुछ मुर्गियां हैं, यदि सिरों की संख्या 35 तथा पैरों की संख्या 130, मुर्गी पूछ रहा है, मुर्गी का दो पैर होता है और हम बोले थे कि दो पैर वाला का कोई ट्रिक नहीं होता, ट्रिक होता है चार पैर वाला का। तो पहले क्या निकाल लेंगे, थोड़ा शॉर्टकट भागते हैं, पहले निकाल लेते हैं घोड़ा की संख्या। घोड़ा, तो घोड़ा के लिए क्या फॉर्मूला बताया, चार पैर, पैर वालों का बताया है L by two minus H, leg यानी पैरों की संख्या 130, 130 में दो से भाग देंगे और सिरों की संख्या है 35, तो डिवाइडेड माइनस थर्टी फाइव, ये पैंसठ हो जाएगा और पैंसठ में पैंतीस गया तीस, यानी कितना घोड़ा तीस हो। लेकिन क्या चाहिए, घोड़ा नहीं चाहिए भाई, मुर्गी चाहिए डियर। तो आपको पता ही है कितने सिर, सिरों की संख्या पैंतीस है, अब पैंतीस गो में तीस गो तो घोड़े निकल गया भाई, तो मुर्गी कितना बचा, पांच गो बचा, और ये हमारा आंसर हो जाएगा। बढ़े आगे, एकदम आसान सवाल फिलहाल तो ये एकदम आसान। दो पैर वाला और तीन पैर वाला का तो इतना पढ़ा है ना यूट्यूब के माध्यम से और एप्लीकेशन के माध्यम से कि विद्यार्थी लोग तो देख के उत्तर कर देते हैं धाई धाई एकदम, ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। थोड़ा सा कुछ इधर अभी जो तीन पहिया वाला आ रहा है, अभी अंक वाले प्रश्न सवाल गणित वाले कि भाई दो अंक देने पर इतना अंक से फैल हो जाता है, इस टाइप का सवाल एक दो हमने आपके स्क्रीन पर रखा है। देखिए किसी पार्किंग स्थान में कुछ तीन पहिया वाले वाहन और कुछ चार पहिया वाले वाहन हैं, यदि वाहनों की कुल संख्या बत्तीस और उनके पहियों की कुल संख्या एक सौ आठ है तो कितने, देखिए वाहन की बात, सॉरी अगर वाहन की बात करें, वाहन की बात करें तो वाहन की संख्या कितनी है, वाहनों की कुल संख्या बत्तीस है और चक्का पहिया की बात करें, पहिया जिसको कहेंगे हम लोग, पहिया की बात करें तो पहियों की संख्या एक सौ आठ है। अब इसमें से दो तरह का, एक टू व्हीलर थ्री व्हीलर है और एक फोर व्हीलर है। तो कह रहा है कि तो तब कितना वाहन चार पहिया का है और कितना वाहन, तीनों दोनों पूछ रहा है। तो चार पहिया वाला को आप क्या मान लीजिए, कोई भी जरूरी नहीं, आप तीन पहिया वाला को भी एक्स मान लेते हैं। तो तीन पहिया वाला क्या हो जाएगा जी, क्योंकि कुल वाहन बत्तीस ही है तो बत्तीस माइनस एक्स हो जाएगा। अब देखो करना क्या है, एकदम सिंपल सवाल है डियर, कि चार पहिया वाला एक्स वाहन है तो चार से गुना करेंगे, तीन पहिया वाला बत्तीस माइनस एक्स वाहन है तो इसको तीन से गुना करेंगे और जोड़कर कुल पहिया यानी कुल चक्कों की संख्या 108 हो जाती है। तो ये आपको फोर एक्स बनाएगा, ये बत्तीस तिया छियानवे और ये तीन गुने एक्स थ्री एक्स बनाएगा, बराबर one zero eight. Four x में थ्री एक्स गया, x plus ninety six is equal to one zero eight, ये इधर चला जाएगा तो एक्स इज इक्वल टू घट के आ जाएगा बारह। तो अब आपको दो चीज़ें चाहिए थी, एक चाहिए था फोर व्हीलर चार पहिया, और चार पहिया की वैल्यू एक्स थी और एक्स की वैल्यू बारह हो गया, बारह हो गया ना, चार पहिया वाला एक्स, एक्स की वैल्यू बारह। तीन पहिया वाला का बात करें तो तीन पहिया का वैल्यू है बत्तीस माइनस एक्स, बत्तीस एड माइनस एक्स यानी बत्तीस माइनस बारह, तो आपको उत्तर हो जाएगा बीस। कहाँ बारह और बीस है, पहला नंबर ऑप्शन में बारह और बीस दोनों उपलब्ध है। देखिए कितना बेहतरीन तरीके से हमने आपको सॉल्व करके दिया ये सवाल। उम्मीद है कि हंड्रेड परसेंट हम आपको समझा पा रहे होंगे और एक एक चीज़, एकदम एक एक चीज़ आपको कवर हो रहा होगा। यहाँ तक कोई दिक्कत, कोई परेशानी? अगला क्वेश्चन स्क्रीन पे रखें। चलिए अगला सवाल बनाइए, कोशिश करिए जल्दी, बहुत बेहतरीन सवाल है ये। हाँ, परीक्षा वाले प्रश्न आ चुके हैं आपके स्क्रीन पर। चलिए क्या कह रहे हैं, बहुत बेहतरीन सवाल आपके स्क्रीन पर। कह रहे किसी परीक्षा में कुल सौ प्रश्न थे, अच्छी बात है, कुछ या जिसमें कुछ प्रश्न दो अंक वाले और कुछ प्रश्न एक अंक वाले थे। यदि कुल पूर्णांक यानी कुल पूर्णांक मतलब टोटल मार्क्स 170 हो, मतलब परीक्षा में 100 अंक में आपको कितना मिलता है, 170 नंबर मिलता हो, तो दो अंक वाले प्रश्नों की संख्या। देखिए अब सिंपल बात है, कुल नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने हैं, 100 प्रश्न है, और इन्हीं 100 प्रश्नों में दो तरह का प्रश्न है, एक है दो अंक वाला, कुछ है दो अंक वाला और कुछ है एक अंक वाला।
अब आपसे क्या पूछा गया है, आपसे पूछ रहा है कि दो अंक वाला कितने प्रश्न, तो मान लीजिए दो अंक वाला एक्स प्रश्न है तो एक अंक वाला क्या सौ माइनस एक्स होगा? सिंपल बात है, क्योंकि सौ ही प्रश्न है और उसमें सौ प्रश्न में कुछ प्रश्न दो अंक वाले, कुछ प्रश्न एक अंक वाले, तो दो अंक वाले प्रश्नों को एक्स माना तो एक अंक वाले सौ माइनस एक्स। अब देखिए दो अंक वाले प्रश्नों को हमने क्या माना, दो अंक वाले प्रश्नों को हमने एक्स माना, तो दो से गुना करेंगे क्योंकि ये दो नंबर देगा। एक अंक वाले प्रश्नों को हमने सौ माइनस एक्स माना तो इसको एक से गुणा करेंगे क्योंकि ये एक अंक देगा, और दोनों को जोड़ेंगे और कुल जोड़ जाड़ कर हमें कितने अंक प्राप्त होंगे, 170 प्राप्त होगा। बस यही चीज तो सीखना है कि भाई दो अंक वाले कितने प्रश्न होंगे, तो दो अंक वाले एक्स हो गए, एक अंक वाला कितना होगा, तो सौ गो में जो बचल होगा वो एक अंक, सौ गो में दो अंक वाला घटाकर जो बचेगा वो एक अंक वाला होगा। तो अब आपको देखिए एक्स गुने टू, टू एक्स बनाएगा और एक से गुणा करेंगे तो ये एक ही इतना ही रह जाएगा, बराबर वन सेवन जीरो। ये टू एक्स में एक्स गया तो एक्स बराबर वन सेवन जीरो और ये पॉजिटिव इधर निगेटिव, तो ये एक्स की वैल्यू जो हमें क्या प्राप्त हुआ वो सेवेंटी। और आपसे यही तो पूछा गया था कि दो अंक वाले प्रश्नों की संख्या, दो अंक वाले प्रश्नों की संख्या सत्तर होगी, जो आपके स्क्रीन पर आ चुका है। आगे बढ़े, अगले प्रश्न की बात करें। एकदम हर सवाल आपको अच्छे से समझ में आएगा, भरोसा रखिए। चलिए, किसी पार्किंग में, बहुत बेहतरीन बेहतरीन सवाल आज हम आपके स्क्रीन पर रखेंगे। किसी पार्किंग स्थान पर कुछ तीन पहिया वाले वाहन हैं और कुछ दो पहिया वाले वाहन हैं। यदि गाड़ियों की कुल संख्या 25, ठीक है, यानी अगर इस प्रश्न के सॉल्यूशन की बात करें तो आपको दिया हुआ है प्रश्न में वाहन कितना, वाहन दिया हुआ है 25 और पहिया कितना, पहिया कितना, पहिया दिया हुआ है पैंसठ, और कह रहा है तीन पहिया और दो पहिया वाले वाहन दोनों का अलग चाहिए। तो देखिए आप क्या कर लीजिए, तीन पहिया वाला को आप एक्स मान लीजिए, जरूरी नहीं है किसी को भी एक्स मान सकते, तीन पहिया वाला का एक्स मानेंगे तो दो पहिया वाला, क्योंकि देखिए टोटल कितना गाड़ी है भाई, पच्चीस गाड़ी है, तो पच्चीस में जो तीन पहिया वाला घट के आएगा वो दो पहिया वाला बचेगा। अब आपको करना क्या है, एकदम सिंपल सा कैलकुलेशन है डियर, कि भाई तीन पहिया वाला एक्स है तो तीन से गुना करेंगे, क्योंकि वाहन को पहिया में बदल रहे हैं तो एक वाहन में तीन पहिया होते हैं थ्री व्हीलर में। दो पहिया वाला पच्चीस माइनस एक्स है तो इसमें दो से गुना करेंगे और इसको जोड़कर कुल वाहन, कुल पहियों की संख्या, कुल चक्कों की संख्या पैंसठ हो जाएगी। तो ये थ्री एक्स हो जाएगा, ये पच्चीस दूनी पचास minus two x is equal to sixty five, तो तीन एक्स में टू एक्स गया, x plus fifty is equal to sixty five, और ये पॉजिटिव इधर निगेटिव में x is equal to fifteen. और आपसे यही तो पूछा गया था भाई। अच्छा दोनों पूछ रहा है, एक्स बराबर पंद्रह आया तो ये तीन पहिया हुआ ना, तीन पहिया वाला पंद्रह आया तो आपको चाहिए दो पहिया वाला, दो पहिया वाला चाहिए तो दो पहिया वाला पच्चीस माइनस एक्स है, यानी पच्चीस माइनस पंद्रह यानी दस, यानी एक आंसर पंद्रह और एक आंसर दस, पंद्रह और दस पहला नंबर ऑप्शन। एकदम स्पष्ट समझ में आ रहा होगा, सब लोग एक बार तुरंत कॉपी में नोट कर लीजिए ताकि हम आगे बढ़ सके।
फटाफट कॉपी में नोट कर लीजिए ताकि आगे बढ़ सके। सबको आ रहा है समझ में? चलिए अगला एक और बेहतरीन सवाल, छोटा है ये। कह रहे किसी चारागाह में कुछ गाय और कुछ चारवाहे हैं। चारवाहा मतलब गाय चराने वाला। पैरों की संख्या चौवालीस जो सिरों से उनतीस अधिक है। देखिए पैर की संख्या क्या दी हुई है, फोर्टी फोर, और कह रहा है कि वो सिर से, सिर से कितना अधिक है, चौवालीस अधिक, जो सिरों की संख्या से उनतीस, सॉरी उनतीस अधिक है। कह रहे यदि पैरों की संख्या चौवालीस जो सिरों की संख्या से उनतीस अधिक है, यानी उनतीस, सिर उनतीस कम होगा तो सिर क्या होगा, चौवालीस माइनस उनतीस, पंद्रह, नहीं उनतीस पाँच चौंतीस दस चौवालीस। तो कह रहा है चार बाहों की संख्या, चार बाहा का दो पैर होता है जी, हम डायरेक्ट किसका निकाल सकते हैं, गाय का नहीं, क्योंकि चार बाहा का निकलेगा ही नहीं, कोई फॉर्मूला ही नहीं है चार बाहा का, गाय का निकलेगा L by two, L by two minus H, तो लेग है चौवालीस बटे दो माइनस हेड यानी सिर पंद्रह हो जाएगा, बाईस, पंद्रह में से बाईस गया, सात गाय, तो चार बाहा कितना, क्योंकि आपको पता है कि सिरों की संख्या पंद्रह, पंद्रह गो में सात गो गाय है, तो चार बाहों की संख्या आठ होगी, जो सी नंबर ऑप्शन में। एकदम गणित क्या होगा, मक्खन होगा डियर स्टूडेंट। अच्छा एक सजेशन मैं आपको देना चाहूंगा जो आपके हित के लिए है और बहुत ज्यादा जरूरी है, और वो क्या जरूरी है मैं बस आपके स्क्रीन पे रखने वाला हूं उसको। आप जो है ना कुछ मत करिए, ये वाला ऐप जरूर इंस्टॉल करिए। यहाँ पे आपको हर तरह की सुविधा, अच्छे अच्छे पीडीएफ, अच्छे अच्छे नोट्स, अच्छे अच्छे बैचेज, मैथ का, रीजनिंग का, अब तो जीके जीएस के भी सर आ चुके हैं, हिंदी के भी टीचर आ चुके हैं। तो यहाँ पर आपको बहुत ही सस्ते सस्ते दामों में, बहुत कम दाम में, अगर ऑफलाइन में जो फीस आपको एक महीने में लग रहा है उतने में हम ऐप के ऊपर पूरा एक साल पढ़ाते हैं, और वो भी गारंटी के साथ कि ऑफलाइन से बेस्ट देंगे हम आपको। ऑफलाइन में छूट जाएगा तो क्या करिएगा, लेकिन यहाँ एक दिन भी नहीं छूटेगा, छूट भी गया तो रिकॉर्डेड उपलब्ध है। तो ये वाला ऐप इंस्टॉल करिए। हेल्पलाइन के लिए आप इस नंबर पे कॉल और व्हाट्सअप बिल्कुल कर सकते हैं, ठीक है, आपको पूरी सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। Six two double zero seven three three eight five eight, आप इस पे कॉल, व्हाट्सअप या जो भी आपको प्रॉब्लम हो आप कर सकते हैं। ये प्ले स्टोर पर अवेलेबल है, अवेलेबल है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, DREAM CLASSES OFFICIAL। यहाँ पे आपको नोट्स ब्रह्मास्त्र 2.0 का पूरा पीडीएफ फ्री में मिलेगा विथ सॉल्यूशन, ठीक है। तो ये ऐप जरूर इंस्टॉल करिएगा। एक सवाल और आपके स्क्रीन पर जो बहुत बेहतरीन है, चलिए सवाल क्या कह रहा है, किसी परीक्षा में, ये देखिए बड़ा बेहतरीन सवाल है, किसी परीक्षा में कुल प्रश्नों की संख्या, मैं थोड़ा स्पेस लेना चाहूंगा, हाँ, क्या कह रहे हैं भाई, किसी परीक्षा में कुल प्रश्नों की संख्या 100 है, मतलब टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन 100। अब कह रहे हैं सही उत्तर देने पर 3 अंक मिलेगा, अच्छी बात है, और गलत उत्तर देने पर 2 अंक काट लिया जाएगा। लीजिए, बड़ा समस्या। वो जो वो होता है ना रेलवे और एसएससी वाला रूल, वही रूल है, खाली ज़्यादा रूल थोड़ा बढ़ा दिया है। कह रहे हैं कि उसने कुल 125 अंक प्राप्त किए, लीजिए 100 गो क्वेश्चन सॉल्व किया और 125 को नंबर मिला। तो कह रहा है उसने कितने प्रश्न गलत बनाए, सही नहीं गलत कितने बनाए। तो देखिए सिंपल बात है, ठीक है, मान लीजिए 100 प्रश्न था, 100 प्रश्न में सही बनाने वाले प्रश्नों की संख्या मान लीजिए एक्स, सही का एक्स माने, तो गलत बनाने वाले प्रश्नों की संख्या 100 में जो एक्स छोड़कर बना होगा वो सब गलत बना होगा, 100 माइनस एक्स। यहाँ तक कोई दिक्कत? 100 प्रश्न में सही बनाने वालों को हमने एक्स माना तो गलत क्या हो जाएगा, 100 माइनस एक्स। अब देखिएगा क्या कह रहा है कि भाई उसने 100 सही बनाना, सही बनाने वाले प्रश्नों की संख्या एक्स थी और एक प्रश्न जब सही बनाइएगा तो 3 नंबर मिलेगा, तो एक्स गुने 3। और गलत बनाए गए प्रश्नों की संख्या 100 माइनस एक्स था, 100 माइनस एक्स, और एक गलत बनाओगे तो 2 नंबर क्या होगा, जुटेगा नहीं, काट लिया जाएगा, तो कटना यानी माइनस। अगर वही कहता कि गलत भी बनाओगे तब भी 2 नंबर देंगे तो प्लस हो जाता वो बीच में। कह रहा है सही सही प्रश्नों की संख्या एक्स थी और एक सही प्रश्न बनाने पर 3 नंबर मिलता है तो एक्स गुने 3। गलत प्रश्नों की संख्या 100 माइनस एक्स, यह ये हमने अपने मन से माना है, और गलत बनाने पर 2 नंबर कटेगा, मल्टीप्लाई बाई 2 की और कटेगा। अगर कहता 2 नंबर जुड़ जाएगा तो प्लस कर देते, लेकिन कह रहा है 2 नंबर कट जाएगा तो माइनस टू, माइनस का सिग्नल लगा। और टोटल ऐसा करते करते <coughs> सॉरी टोटल ऐसा करते करते उसको कितने अंक मिले, 125। जो जिसको ये समीकरण बनाने आ जाएगा वो हर प्रश्न को सॉल्व कर देगा। बनाइए तो जरा इसको, जिसको ये समीकरण आ जाएगा ना समझ में कि ये क्या हो रहा है फर्स्ट लाइन में, वो सब कर देगा। थ्री एक्स माइनस सौ गुने दो माइनस दो सौ और टू गुने एक्स लेकिन minus minus plus two x बराबर वन टू फाइव, तीन दो पाँच एक्स, और ये इधर जुटेगा तो दो सौ में एक सौ पच्चीस जुड़ गया तीन सौ पच्चीस, एक्स बराबर पाँच छः तीस, पाँच पच्चीस पच्चीस, एक्स बराबर पैंसठ। तो ये तो हो गया सही बनाने वाले प्रश्नों की संख्या, लेकिन आपसे क्या पूछा गया, उसने कितने प्रश्न गलत बनाए। तो अगर गलत प्रश्न की बात करें तो गलत प्रश्नों की संख्या था सौ माइनस एक्स, सौ माइनस एक्स की वैल्यू पैंसठ, घट के आता है पैंतीस, यानी पैंतीस पैंतीस क्वेश्चन उसने गलत बनाए, पैंसठ क्वेश्चन उसने सही बनाए। अब देखिए इसको सॉल्व भी कर सकते हैं कि भाई पैंसठ को सही बनाए तो पैंसठ गुने तीन, अब पैंतीस को गलत बनाए तो पैंतीस गुने दो, और घटता है ना गलत बनाने पर, तो पैंसठ तिया हो जाएगा एक सौ पंचानवे और पैंतीस दूनी हो जाएगा सत्तर, एक सौ पंचानवे में सत्तर गया एक सौ पच्चीस नंबर। देखिए इसके एक सौ पच्चीस नंबर प्राप्त हो रहे थे। तो ये तरीका है चेक करने का कि हम जो बना रहे हैं वो सही है या गलत है। तो ये एक तरीका हो गया चेक करने का, बिल्कुल स्पष्ट रूप से समझ में आ रहा होगा सभी विद्यार्थियों को। यस या नो में जवाब दीजिए। अगले प्रश्न की बात करें, एक बार अच्छे से एकदम आंख गड़ा के देख लीजिए, तब हम आगे बढ़ेंगे। बढ़ा जाए आगे, कोई दिक्कत कोई परेशानी? चलिए अगले प्रश्न की बात करें। ठीक है, उम्मीद है कि समझ में आया होगा। देखिए उसी तरह से एक और सवाल है, कह रहे किसी परीक्षा में किसी व्यक्ति को 50 प्रश्नों के उत्तर दिए, यदि प्रत्येक सही प्रश्न पर दो अंक मिलेंगे और प्रत्येक गलत प्रश्न पर एक अंक काट दिया जाएगा, तो कह रहे हैं उसने कुल सत्तर अंक प्राप्त किए, तो उसने कुल कितने प्रश्न सही किए? इस बार सही की सही प्रश्नों की बात कर रहा है। देखिए कुल कितने प्रश्न थे इस बार, नंबर ऑफ क्वेश्चन फिफ्टी था। पचास में, ठीक है ना, पचास सवाल में मान लीजिए कि आपने सही कितना प्रश्न किया, सही प्रश्नों की संख्या एक्स होगी, तो क्या गलत प्रश्नों की संख्या हम फिफ्टी माइनस एक्स कर ले? और देखिए सही करिएगा, प्रत्येक सही उत्तर पर दो अंक मिलेगा, तो एक्स क्वेश्चन सही किए तो एक्स गुने दो, अब पचास माइनस एक्स उत्तर गलत किए तो एक अंक, एक अंक क्या हो जाएगा, कटेगा। कटने का मतलब है कि माइनस, अगर जुटता तब प्लस, और ऐसा करते करते कितना अंक प्राप्त किया गया, सत्तर अंक प्राप्त किया गया। तो यही तो पूछ रहा है कि उसने कितने प्रश्न सही किए, यानी एक्स का मान चाहिए। तो ये हो जाएगा टू एक्स माइनस पचास गुने एक माइनस पचास, और ये माइनस माइनस प्लस एक्स, क्योंकि ऑलरेडी एक से गुना करने पर कोई ज़्यादा फर्क पड़ेगा नहीं, इज इक्वल टू सेवेंटी। तो टू एक्स में एक्स जुटेगा थ्री एक्स, और ये इधर जुटेगा सत्तर पचास एक सौ बीस, तो ये एक्स की वैल्यू फोर्टी के बराबर होगा, यानी कुल प्र, सही प्रश्नों की संख्या चालीस, सही प्रश्नों की संख्या चालीस। अगर गलत बोलता तो पचास माइनस एक्स करते, यानी पचास में चालीस घटाते दस आता। कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई समस्या बिल्कुल नहीं, एकदम फटाफट आप सभी को समझ में आ रहा है। एक और बेहतरीन सवाल है जो आपके स्क्रीन पे हम रख रहे हैं। चलिए सबसे पहले कौन बनाएगा इसको? कह रहा है कि यदि किसी परीक्षा में किसी व्यक्ति ने कुल साठ प्रश्नों का उत्तर दिया, अच्छी बात है, यदि सही प्रश्नों के लिए चार अंक मिलते हों और प्रत्येक गलत प्रश्न के लिए, देखिए अब आप यहाँ से कुछ सीख भी जाएंगे कि एग्जाम वगैरह देंगे तो कैसे आ, कैसे नंबर बैठाया जाता है, ये देख सकते हैं। सही प्रश्नों पर चार अंक मिलते हैं और गलत प्रश्नों पर दो अंक काट लिए जाते हैं। यदि कुल डेढ़ सौ अंक प्राप्त हुए, उसने कितने प्रश्न आ, सही, कितने प्रश्न सही और गलत, अच्छा दोनों पूछ रहा है, कितने, साठ प्रश्न है ना, तो राइट सही वाले प्रश्नों को मान लीजिए एक्स और गलत करने वाले प्रश्नों को मान लीजिए साठ माइनस एक्स, ठीक है। तो सही प्रश्नों की संख्या एक्स थी और एक सही करने पर आज चार अंक मिला, गलत करने वाले प्रश्नों की संख्या सिक्सटी माइनस एक्स और एक गलत करने पर दो अंक काटा जाएगा, तो कटना यानी माइनस, और ऐसा करते करते कुल डेढ़ सौ अंक प्राप्त हो गए, is equal to one fifty. Four x minus sixty, sorry साठ दूनी एक सौ बीस, लेकिन माइनस में होगा, लेकिन ये माइनस माइनस प्लस, और एक्स गुने two two x is equal to one five zero. अब करना क्या है, चार दो छः एक्स हो जाएगा और ये एक सौ पचास उधर एक सौ बीस जुड़ जाएगा तो दो सौ सत्तर हो जाएगा। एक्स बराबर two seven zero divided by six, छः चक चौबीस, छः पच्चीस तीस, फोर्टी फाइव। तो पैंतालीस प्रश्न क्या था, सही था, तो गलत कितना होगा जी, क्योंकि साठ प्रश्नों का सॉल्व हुआ है तो साठ में पैंतालीस घटा दीजिए, गलत प्रश्नों की संख्या पंद्रह, पैंतालीस पंद्रह कहाँ है, ये आपके प्रश्न का।
आज की वीडियो, आज का क्लास बहुत शानदार रहा होगा, उम्मीद है। लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और नेक्स्ट वीडियो की डिमांड जरूर होनी चाहिए नीचे कमेंट बॉक्स में, तभी हम अगला वीडियो इससे भी डेंजर बनाएंगे। Okay, bye bye, take care.